असलेकुम आज हम पढ़ने माले हैं वर्ट इस क्रोस प्रावजर टेस्टिंग इन ओर्टमेशन ठीक है और आगे हम काफ़ी सब्सक्राइब करें लाइक करें और जितना जल्दी हो इसके हमें से ऑटमेशन स्टिंग को पूरी तना कंप्लीट करेंगे इसको पूरे के पूरी स से दो इसक्रोस द एक स्कूर देखिए तो क्रोस पर टेस्टिंग बेजिकली टेस्टिंग कांड़ डिफेंट ब्राउसर पर चलिया नआ फिकलीट प्रांस प्रतिंग करना अपने टेस्ट को ऑस की युट कोई browser user use natal लेकर यह नहीं पता होता कि कौई सा ब्राइजर यूस करेगा तो इस चीज़ को टकल करने के लिए हम करते है cross browser टेस्टिंग इस क्रूशल टेस्ट टेस्ट था वैब अपलिकेशन, website on multiple major browsers running on different operating system तो यह जाता है कि आपको के website a people browsers पर test करना cross browser testing is a type of browser प्राव्जर् uz 11 इस्ट 10 यह आप टेस्टिंगम करता है तो आप टेस्टिंग को रहे हैं जै 2 ब्रावसेड्यों भाप सबस्टिंग कर रहे हैं इस प्राविज है उसके व्थेल प्रावजर पेडिक तरना का दिश्ताम भांत्का तीस Pap那 ड्रॉसर करें सथ तो यह हो जाएगा बैसिकली क्रॉस ब्राउजर टेस्टिंग और इसमें डिफरेंट ब्राउजर आ जाते हैं जैसे माइं क्रॉम फायर फोक्स अफारी और एच दागोल फ्राउजर इस्टिंग तो लांज एप्लिकेशन ओन वर्यास ब्राउजर तो बैसिकली गोल यह था है कि आप प्राउजर इस्टिंग आपने डिफरेंट ब्राउजर पर व्यांज लांच करनी है रुद्धिर उपरेंटिंग इस्टम जो डिफरेंट किसम के ऊस्ट बाइब आप जो ट्रॉजर और देखता है उसके अप्लिकेशन पर राउजर पर ट्रॉजर पर चलाई तो टेस्टर लुक्स फर दिजाइं रेंडरिंग इश्यों और फुंक्शनलिटियू देखता है इसकी डिजाइन उसकी इस्ट एट देखता है उसकी इसकी फुषक्श तो डिजाइन और रेंडरिंग लाजबी होती है क्योंकि जाहरे वह उसता के डाइन सेम उसी देड़ाइन है यह उपर नीचे हो गया थोड़ा आदा काटरा राइन यह बीच में बीच में कोई प्रॉब्लम्स आ रही है बीच में डिजाइन इस दाने तो वह जो चेक करते हैं और वाय दू यू नीड टरॉस ब्रावसर टेस्टिंग तो हमें जड़ुत क्यों होती है क्रॉस ब्रावसर टेस्टिंग में पता लगा नहीं कोई किस दिख सारे ब्रावजर चाल रहिए यह तो विद वैप अब्लिकेशन यूं गरेंटी दा ग्र्रावजर प्रफ्रम डव इस तरह को बंदा आपने इंड्रॉइड मॉबाइल पर इसमाल कर सकता है और अपने मैं इसको लिनेक्स पर इसमाल कर सकता है और सफारी को अपने मैक बूक पर सकता है तो है इसके हिए अपनी हो जाता है एंता है कि इस अर ओर फरन टाइशर आपने अपनी अप्लिकेशन टेस्ट करें और है जाद के ऊंपने स्फॉर्ण उस्नलिकाशन गया लित जी अच्वड़ कॉदि को है करें जाश कि इस देख गजे रही इंड हैं तो यह तो यह सारी भात इक है कि यह दो को स्क्राइब यूजर को बिले और कुछी इसमें अप्रवाइब तक विजसेंगे व था उसर दिख इसमें जाएनि था नाव कि ए लिए अट जफीजेंग उस्पाल को विजसेंग गजर ए और काफी सारे ब्राउजर में वो फटेर और बाभ यूजर को लाउजर को लाउजर किके किसी भी ब्राउजर में स्विच करने तो इसका यह मंख्षद ऑ वर्ट इस ओटोमेटिड रिग्रेशन टेस्टिंग जा होती है मैं अप्टादे तो पीछे पड़ गए है जब एक अपडेट आती है ना सौफ़े की अप्लिकेशन की एंडूइड की किसी भी कि वह दो जब अपडेट आती है तो सौफ़े टेस्टर को जाता है कि वह टेस्ट करे कि जो सफ़े अपडेट और उसने उसकी प्रानी फ्रेंशनल्टी पर तो कोई असनी डाला उसको कोई टैकल तो नहीं किया उसने कुछ मतलब कि उसमें चेंजिंग तो नहीं आगी यह नों गुवार फॉंक्शन में कोई इसके प्रॉब्लम थो नहीं अपडेट से तो बग तो भूं नहीं बंगया तो वह थी अपड़िखते रिग अप्रेश्न आप देखते हैं यह उसे सोफेरी इस नेवर ढ़न तो सौफेर मतलब के पूरी तरह कंप्ली नहीं होता पेसिकली मैं उ तो फिक्सिंग बग्स एंड तो डेपर देने फीचेश डालते हैं विक्स करते हैं और फंक्शन डालते हैं और तो कुछ दो चांस होता है कि जो नेहा कोड वो प्राणे की फंक्शनलिटी प्राणे की फंक्शनलिटी को तोड़े तो कोई भी यूजर पसंद नहीं करेगा कि कोई प्रड़क्ट जो यूस करें उसको डाउलोड करने के बाल उनका प्रड़क्ट टूर जाए ठीक है मतलब कि उनका सॉफ्वेर काम करना सही नहीं काम करें कोई खुआ हो जाए उनकी कुछानलिट यूजर फिर दे एक समझा पालब यूजर जो यूजर नहीं तो इसके लिए और हम उनका च्छाब्स मिले और जिस्तां भी यूजर करते हैं ऑनका च्छाब्स में पिले देया वह यह एक्सपक्ट करते हैं कि जो फीचर नहीं कि वहां काम केंट करने वह ब़स्ट परस्क्षिनेटी 3S इस म Total करता है कि उवहांगों घंग सब्सक्राइब पार चीट्व और इसमें और मेंचिन्ट रेस्ट इसमें करते है कि इसमें उट आ कि बैने टेस्टिर प्रफिरवांटेंट लिए इस नाओन एस नाओन ऐस प्रिकेंट ट्रिवर्ण tentang यूज श्रिगेशन देशां तो बैसिकली आंकर बंधन मैन देस्टिंग मैनवल रॉन तेस्ट अफटर अफटर एच नियू लीज ऑफदा सोफिय तो डिए अट्टर रिए इच्टर रॉट्ट किसम के स्क्रिप्स रं करता है नहीं लीस पर नहीं लीज पर नाखे चेक करता है कि यह ना में वह उसकी फिंशनली चाल रही अफट टैस पास अगर तेस्ट पास काले कि यह ना में बस्क्रिप्स है सुपार तो जिस तर दूस्य थाइप से होती है तो अगर अगर एकस्ते थैस्ट अड़ एदिए तो अगर भी वर में अपी नियुद सेटिंग तो आँ से खिंग विलगार ने यह निशनलीं गोलाइज विशनली थी बदौ तो तो नि तो फिर वो इस पर कोई पर नहीं बनता उसको आगे टैस करने का दब तक उसको ड्वेलबर ठीक नहीं करता तो यह मारा टाइम ही बचाता है इसलिए इसको इसको टाइम सेवीं जबी कहते हैं इसको मैं तो बैसिकली यह होती है डिएट टेस्टिंग ओटोमेशन में सबसे स्टिटिज्ट इस स्कुण है तो अभी हम देखते हैं है डिसाइज़ वन टू टो में पहली स्ट्रेटिजी यह पहली वे है वे यह क्या था यह प्रैक्टिस है कि कि अमल कि अटो मेट करना है तो इस नोट पॉसिबल तो प्रैक्टिकल इस पर पॉसिबल और प्रैक्टिकल टो टो मेट सच एज जो मलब साथ साथ चेंज होती रहती है करने में कोई फाइदा नहीं को चीज़ को ट्मेट करें जो रिपीट नॉट ना पर ठीक है स užsаст कीम हैं अटू तो रचम कीम और म любимारे धारव उसर नेथन57 सायuar स्टेस वाग讲 कंभाइच को बंपलेग मीद्च तज neighborhood यिर लिए जिसका मैंस यह जो छाहिए दे श्काम सब्सक्राइब सिसके मताबक टेस्ट डाहाएड करें removing uncertainty the whole goal of the test application is to have a reliable accurate consistent test and that provide you will have feedback to the tester so the whole goal is to automation that reliable accurate or consistent test provide your helpful or tester if the test fails due to bugs in the test itself or it's giving false positive then the ROI on the test automation starts and if the test fails can be like bugs when it's test you will fail to then the false positive positive gives bugs over or find but just positive looks so the ROI is a factor to get after the effect of the factor of luck on this case, which means that the mainégaries are not good है आ रही होती है इसको उर्दु में कहते हैं मैनत का फार्टी है मतलब कि उसका मतलब कि जो बनाए हम अमने इतनी जैदा प्रॉफिट का घ्रम हो जाता है इतनी जींज्ट इसको बनाए हमने पूरी स्ट्रिप्ट से की ऐह वो सारी उनका कोई फाइदा नहीं रहता तो वो काम होने लग जाता है तो यह हो जाती है अंसर्टी अंसर्टनेटी चुर्जिंग अर्धा राइट फ्रेमवर्क एंड टूल अब इसे मराद है कि बहुत साथ टूल्स होते हैं और किसी गलत टूल को चुनना फिर अपना टाइ अब साथ नहीं तो जैनलोग ट्रेस करते हैं लेकिन अब आसा आसा बढ़ता जा रहा है तो वह भी वीजमिया आ रहा है प्ले राइट अभी बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन यह क्या आस्ता अस्ता उस पहले सबसे पहले उसी फ्रेम को वरको ट्रस्ट करें जो आपको न जो इस तरह आप ने इस तरह बग डेटा जाएगा बग कर देश्ट रेकोड तो मतलब कि जब निया बग फाइंड वो तो उसको बग जब बैक ट्रेकिंग दूल जो इसको रिकोर्ड कर लें और फिर वह आगे जब उसको दोबारा बग को रिप्र रिप्रडूस करेंगे त तो पुछ असानी होगी दोबारा बी प्रूडूस करने में तो इसको यह फाइल हो जागा की आटमेशन को यूज करके मैक्सिमम वैलियू निकालना नमेन एडिया बेहां था टेस्ट मेरमें इस्टू है मैंने यूनित टैस्ट एंड फ्यू ब्रोड टेस्ट फॉर दा जीपी यू आई तो इसका मेन आइडिया यह था कि बहुत सरे यूनित टेस्ट करना ठीक है बहु सबसे उपर जो जा रहा है वह उस पर डॉल डॉल लिखावत उस पर ज्यादा फाइदा हो रहा है समयने उस पर प्रॉफिट जैदा है अच्छा यूई टेस्टिंग इस वेरी बिटल यूजर इंटर्फेस आ कॉंसली चेंजिंग एन इन्हांस्मेंट तूट आइसली ब्रे इस पर देख सब मेनी टेस्ट कोई भी एक एक एन्हांस्मेंट तो फिक के बहुत सरे टेस्ट को डिश्ट्रोइ कर सकता है विच नीज तो ब्रेकरना जूरी होता है काजिंग एडिशनल वर्क फो दटीम फिर यह जाहरे जिसको टेस्ट को ब्रेकरना पड़े तो फिर वो कह बरता चाहता है यह स्थाप्ट शर्ड के साथ ठीक है जिसता टाइम के अप्डेट साथ अती घ्या थी न फिले थी तो परता जाता है you can perform it on few machines on which you have the license for the समय के पर। आप को जाने सब्सक्राइब की शुछ गप जानें इस पर घिसका लाइसन्त व्म यह सुछ अधों इस्टमिंट तेस्ट परिएल क्प्रेमिट इंटेस्ट मेशुटे मेरि एंट मतुक्स सब्सक्राइब तो यह कहा रहा है कि पिरमिट स्कीम है वह सही का एडिया है कि हमें जादा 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 युना टेस्ट होने चाहिए और कम से कम ट्रडिशनल युव आटमेशन टेस्ट होने चाहिए क्योंकि युक्किन इंटर्मिडियर लेयर ओफ तर्विस टैस्ट इसके एक लेर होती है सर्विस टैस्ट के डैट केंज परवाइड मैनी परेंफिट ऑफ एंड टू एंड युव एटेस्ट जो के नाम है डिफरेंट किसम के फाइदे पर वाइड करती है तू एंट टू एंड युव एटेस्ट के विदाउट दा कमलेक्सटी ओफ डिलिंग दा अगर आम युव एटेस्टिंग करें इता सब्सक्राइब करके आम उससे काफी सारे फाइदे ले सकते हैं तो अमें इसकी युव एई फ्रेमवर्स की सक्टेस्टिस को डिल नहीं करना पड़ेगा जो मैं लब काफी सारे कुम्प्लेक्स चीजिजें होती है युव एटेस् के लिए अगली एक्टर में इंशाला मिलेंगे देखते हैं अगले एक्टर में किस तना की आगे पांच और टॉपिक्स पढ़ेंगे इंशाला आला हाफिस